आप सबको स्वागत है, दस में की श्रुदन में, परमात्मा पिता कहते हैं कि सुवा के राज्य द्वारा, सुवा का राज्य मरला अपने मन बुद्धी संसकार के पर राज्य करना, अपने करमेंद्यों के पर राज्य करना, अपने साथियों को नहीं सहयोगी बनाने वाले मा राजा अर्थात दाता को कहना व हां मांगना नहीं पड़ता क्यों वो श्वैम ही जानते हैं किस चीज की ज़ुरत है और वोrickवत देते हैं उनको पिना मैंखे हुए सवेम हर एक राजाओं को अपने दृखलार सोगात आफर करते हैं Swim हर एक राजाओं को अपने स्ने की सौगात ओफर करते हैं आप भी Swim पर राज्य करने वाले राजा बनो तो हर एक आपके आगे सहयोग की सौगात ओफर करेंगे अगर हमारा अपने उपर कंट्रोल रहेगा अपने मन बुद्धी संसकार कंट्रोल रहेगा हमारे सोच, हमारे बोल, हमारे कर्म एक्यूरेट होंगे तो हमें Automatically सहयोग मिलेगा जिसका सौप राज्य है उसके आगे अलॉकिक साथी जी हाज़ूर, हा जी कहते हुए नहीं सहयोगी बनते हैं जिसका सुवपरराज्य है उसके आगे मतलब कि जिसका अपने संकल्प, अपने बोल और अपने कर्मों के उपर प्यूरिटी के द्वारा, परमात्मा की शक्ति के द्वारा कंट्रोल होगा उसको हर तरफ से सहयोग मिलेगा, लेकिन जो अपना संकल्प, बोल और कर्म को बरकाबूर न रखते हुए अपना आबा को देता है, या अपने कंट्रोल को खो देता है, या विकारों को इस्तमाल कर लेता है मैनिप्रेशन कर लेता है, अपने काम को बढ़ाने के लिए चाहिए लोकिक और अलोकिक में तो फिर परमात्मा कहते हैं कि उसको सहयोग नहीं मिलता जिसका स्वपर राज्य है, उसके आगे लोकिक अलोकिक साथी जी हाजर, जी हजूर, हाँ जी कहते हुए नहीं सहयोगी बनते हैं परिवार में कभी ओर्डर नहीं चलाना ओर्डर किसको चलाना पड़ता है, जिसको कंट्रोल करने की इच्छा होती है, जिसको शक्ती महसूस होती है जिसको वैसे फील होता है कि हो सकता है कि लोग उसकी बात ना माने या उनको respect ना करते हूं या उनको खोदी feel होता है कि उनकी जो value है थोड़ी कम है तो order चलाने से उनकी value बढ़ जाएगी परिवार में कभी order नहीं चलाना ब्लॉक एक परिवार हो चाए अलॉक एक परिवार हो अपनी करमीद्रियों को order में रखना तो आपके स्वर्व साथ ही आपके इस नहीं सहयोगी बन जाएंगे जब हम अपने order में रहेंगे तो automatically हमें सहयोग मिलेगा लोग आत्माएं और हमारे खुद के करमीद्रियों भी हमारे कंट्रोल में रहेंगे और हमें help करेंगे आगे बढ़ने में उम्शंती